Hello, welcome to Shabnam ki recipies. आप सब कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है सब ठीक होंगे। आज की हमारी रेसिपी है street food hakka noodles. दोस्तों, आपसे मेरी गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस आपको मिलती रहें। आइए देख लेते हैं हमें Hakka noodles बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है। आधा कटोरी कटी हुई हरी प्याज के पत्ते, एक कटोरी भर के लंबे स्लाइसेस में कटा हुआ पत्ता गोभी, एक कटोरी बड़े टुकड़ों में कटा हुआ प्याज, एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च को हमने इस तरह पीसेस में कट कर लिया है, आधी कटोरी स्प्रिंग ऑनियन, दो चॉप की हुई हरी मिर्चें, डेढ़ टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, एक कटोरी कटा हुआ हरा धनिया, दो अंडे, सौ ग्राम चिकन हमने इसे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। यहाँ पे हमने दो पैकेट नूडल्स लिए हैं। ये दस रुपए की एक पैकेट पड़ती है। आपको किसी भी किराना शॉप में ये मिल जाएंगी। हमने यहाँ पे एक टेबल स्पून सोया सॉस लिया है, एक टेबल स्पून विनेगर लिया है, एक टेबल स्पून चिली सॉस लिया है, एक टेबल स्पून टोमेटो सॉस लिया है और यहाँ पे हमने थोड़ा सा नमक लिया है। यहाँ पे हमने पानी को उबलने के लिए रखा है। हमें इतना पानी लेना है कि हमारे नूडल्स इसमें अच्छे से डूब जाएं। अब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक हमें थोड़ा ज़्यादा ही डालना है। अब हम इसमें दो टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। अब हम इस पानी को उबलने देंगे। तब तक हम चलते हैं दूसरे प्रोसेस की तरफ। अब हम इन अंडों को कट करके अच्छे से फेंट लेंगे। देखिए, हमने अंडों को अच्छे से फेंट लिया है। अब हम इसमें वन फोर्थ टीस्पून नमक डालेंगे और नमक को अंडों के साथ अच्छे से मिलाते हुए फिर से एक बार अच्छे से फेंट लेंगे।
देखिए हमारा पानी उबलना स्टार्ट हो चुका है। आइए अब हम इसमें हमारे नूडल्स को डाल देते हैं। हम सारे नूडल्स को धीरे धीरे करके पानी में डाल देंगे। हमें नूडल्स को तोड़ना नहीं है। नूडल्स को अच्छे से पानी में डालकर हमें चार से पाँच मिनट के लिए इसे उबाल लेना है। हमारे नूडल्स को उबलते हुए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। देखिए हमारे नूडल्स अच्छे से पक चुके हैं। चलिए अब हम इन्हें देख लेते हैं। देखिए हमारे नूडल्स अच्छे से गल चुके हैं। चलिए अब हम इन्हें नितार लेंगे। हमने यहाँ पे इस तरह का एक बर्तन लिया है, इस पर हम छन्नी को रख देंगे और अब हम छन्नी में नूडल्स को डाल देंगे और अच्छे से नूडल्स को नितार लेंगे। पानी अच्छे से नितर चुका है। देखिए हमारे नूडल्स कितने खुले खुले बने हैं, बिल्कुल भी आपस में नहीं चिपक रहे। हमने कढ़ाई को गैस पे हाई फ्लेम पे रखा है। हमारी कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें दो टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। देखिए तेल कितने अच्छे से गर्म हो चुका है। हमने जो अंडे फेंट कर रखे थे वो इसमें डाल देंगे। अब हम इन अंडों को इस तरह फोड़ते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हमें इन अंडों को 30 से 40 सेकंड के लिए हाई फ्लेम पे अच्छे से फ्राई कर लेना है। अंडों को फ्राई करते हुए 30 से 40 सेकंड हो चुके हैं। अंडे अच्छे से फ्राई हो गए हैं। आइए अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। फ्राई किए हुए अंडों को हमने निकाल लिया है। वापस उसी कढ़ाई को हमने हाई फ्लेम पे गैस पे रखा है। अब हम इसमें दो टेबलस्पून ऑयल डालेंगे।
ऑयल को हमें हाई फ्लेम पे ही गरम कर लेना है। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। आइए अब हम इसमें चिकन को डाल देते हैं, जिसे हमने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया था। अब हम इसमें आधा टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और अदरक लहसुन के पेस्ट के साथ चिकन को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें चिकन के हिसाब से थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक के साथ चिकन को मिलाते हुए हमें तब तक फ्राई कर लेना है जब तक हमारा चिकन अच्छे से पक ना जाए। चिकन को फ्राई करते हुए तीन से चार मिनट हो चुके हैं। हमारा चिकन अच्छे से फ्राई हो चुका है। चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं। हमने चिकन को निकाल लिया है। वापस उसी कढ़ाई को हमने हाई फ्लेम पे ही गैस पे रखा है। उसमें एक टेबलस्पून ऑयल और डालेंगे। ऑयल को गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म हो चुका है। आइए अब हम इसमें प्याज के स्लाइसेस को डाल देते हैं। साथ ही कटी हुई हरी मिर्च भी डाल देंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल देंगे। इन सबको 30 से 40 सेकंड के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हमें हाई फ्लेम पे ही इन सबको फ्राई कर लेना है। सारी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। अब हम इसमें हमारे वेजिटेबल्स डाल देंगे। सबसे पहले हम पत्ता गोभी डाल देंगे और इसे 15 से 20 सेकंड के लिए हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। हमें सारी सब्जियों को हाई फ्लेम पे ही फ्राई कर लेना है। इसे फ्राई करते हुए 15 से 20 सेकंड हो चुके हैं। आइए अब हम इसमें स्लाइसिस में कटी हुई शिमला मिर्च को डाल देंगे। इसे भी 10 से 12 सेकंड के लिए हाई फ्लेम पे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। शिमला मिर्च भी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। आइए अब हम इसमें स्प्रिंग ऑनियन डाल देंगे और इसे भी 10 से 12 सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे हाई फ्लेम पे। शिमला मिर्च भी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। आइए अब हम इसमें हमारी कटी हुई हरी प्याज के पत्तों को डालेंगे और थोड़े से गार्निशिंग के लिए बचा लेंगे।
अब हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। इसमें से भी थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए बचा लेंगे। धनिए को भी हमने चार से पाँच सेकंड के लिए फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें हमारे सॉसेस डालेंगे। सबसे पहले हम इसमें विनेगर डालेंगे। उसके बाद टमाटो केचप डालेंगे। चिली सॉस डालेंगे। और सबसे लास्ट में सोया सॉस डालेंगे। और इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है। आइए अब हम इसमें हमारे उबले हुए नूडल्स को डाल देंगे। नूडल्स को डालने के बाद हम इन्हें हल्के हाथ से तमाम चीज़ों के साथ मिला लेंगे। हमें इन्हें धीरे धीरे मिलाना है ताकि हमारे नूडल्स टूटे नहीं। नूडल्स को मिलाते हुए हमें तीन से चार मिनट हो चुके हैं। देखिए, तमाम चीज़ों के साथ हमने नूडल्स को अच्छे से मिला लिया है। देखिए, हमारे नूडल्स कितने ज़बरदस्त नज़र आ रहे हैं। आइए अब हम इसमें हमारे फ्राई किए हुए चिकन और अंडे डाल देते हैं। इन्हें डालने के बाद अब जो बचाया था हरा धनिया वो भी डाल देते हैं और कटे हुए हरी प्याज के पत्ते भी डाल देते हैं। और इन तमाम चीज़ों को फिर से हल्के हाथ से अच्छे से मिला लेते हैं। हमारे Hakka noodles रेडी हो चुके हैं। आइए अब हम इन्हें सर्व करते हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, दोस्तों और फैमिली में शेयर कीजिए। तो मिलते हैं अगली ऐसी किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।